हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं लखन सिंह और आप देख रहे हैं Lakhan Art Gallery. एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आज मैं बात करने वाला हूं आपसे। काफी कमेंट्स आए थे इसके बारे में, तो इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूं, top 10 art colleges in India. तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं top 10 fine art colleges को कैटेगराइज करूंगा इनके नंबरिंग के थ्रू, जिससे कि आपको काफी आसानी रहेगी इनको चूज करने में। और यहाँ के मैं infrastructure, यहाँ की सारी डिटेल बताऊंगा, साथ में यहाँ के जो प्रोज हैं कॉन्स हैं वो, वो भी बताऊंगा आपको इस वीडियो में। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आने वाली अपकमिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल के बेल आइकन को जरूर दबाइए। दोस्तों, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं। काफ़ी लोगों ने सजेस्ट किया था कि हमें टॉप fine arts colleges के बारे में बात करनी चाहिए, क्योंकि इस चैनल से काफ़ी आर्ट स्टूडेंट्स और आर्ट लवर्स जुड़े हुए हैं, तो काफ़ी लोग सर्च करते हैं कि कौन से कॉलेजेस बेस्ट हैं उनके लिए। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ top 10 fine arts colleges in India. तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारी अपकमिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल के बेल आइकन को जरूर दबाइए। और दोस्तों, कमेंट्स के थ्रू और सजेशन दीजिए कि किस तरीके की वीडियोस हमें करनी चाहिए, कौन से टॉपिक आप चाहते हैं जिस पर हम बात करें। दोस्तों, 10वें नंबर पर आती है department of fine arts Aligarh Muslim university. काफी फेमस यूनिवर्सिटी है फाइन आर्ट कॉलेज के लिए भी और अदर कोर्सेज के लिए भी। यूजीसी और एएमयू से रिकॉग्निशन है, एफिलिएशन है वहां से। 1988 में इसका स्टेब्लिश हुआ था। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे हॉस्टल फैसिलिटी मिलेगी और जो हमारा सिटी सेंटर है उससे इसकी डिस्टेंस 3 से 4 किलोमीटर मिलेगा। दोस्तों, इसका जो एड्रेस है, जिसका जो इसका मेन कैंपस है वो है एएमयू कैंपस अलीगढ़, उत्तर प्रदेश। दोस्तों, अगर हम आप बात करें यहाँ के कुछ प्रोज की और कुछ कॉन्स की, तो यहाँ पे one of the largest library है वर्ल्ड की, जो कि काफी स्टूडेंट के लिए फायदेमंद रहेगी। और prestigious Moinuddin Ahmad art gallery है, जो कि हर समय समय पर यहाँ पे एग्जीबिशंस और वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज कराती है। तो as you are a art student, art lover, तो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहता है कि वहाँ के कौन से आर्ट गैलरीज क्या क्या एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज करवाते हैं। इसका काफी फॉरेन यूनिवर्सिटी से अराउंड the world collaboration है, तो ये भी आपका काफी फायदेमंद आपके लिए रहेगा अगर आप यहाँ से फाइन आर्ट करते हैं। अगर यहाँ की कॉन्स की बात करें तो यहाँ पे जो नेपोटिज्म है स्टाफ के बीच में, वो काफी उसकी कंप्लेंट्स आती है और कहा जाता है कि यहाँ का जो स्टाफ है सपोर्टिव नहीं है। नौवें नंबर पर जो आती है वह है department of fine arts Mahatma Gandhi Kashi Vidyapeeth. ये इसका रिकॉग्नाइजेशन है यूजीसी और एआईयू। उन्नीस में स्टेब्लिश हुई थी और यहाँ भी आपको हॉस्टल फैसिलिटी देखने को मिलेगी। दोस्तों इसकी भी सिटी सेंटर से डिस्टेंस तीन से चार किलोमीटर मिलेगी और जो इसका एड्रेस है, जिसका जहाँ पे इसका मेन कैंपस है, वह है station road, Maldiya crossing, Maldiya, Chetganj, Varanasi, Uttar Pradesh. अगर हम यहाँ के प्रोज और कॉन्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ का जो infrastructure है वो काफी बेटर मिलेगा आपको अदर कॉलेजेस से और यह college 100% ragging free campus है। तो दोस्तों काफी स्टूडेंट का यहाँ रहता है कि उन्हें रैगिंग फ्री कैंपस चाहिए होता है, तो ये कैंपस आपको रैगिंग फ्री मिलेगा। और दोस्तों यहाँ की एक बात और है कि यहाँ एक्स्ट्रा फोकस जो होता है स्पोर्ट्स और एक्स्ट्रा करिकुलम फैसिलिटीज में दिया जाता है। तो जिसमें एक्स्ट्रा करिकुलम में हमारे जो fine arts के प्रोग्राम्स होते हैं, यहाँ के एग्जीबिशंस होते हैं, ये भी आते हैं, तो ये भी एक प्रोज है इसका। अगर यहाँ के कॉन्स की बात करें तो यहाँ के जो क्लासरूम्स हैं वह डिजिटलाइज नहीं है, तो यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आपको यहाँ पे रहेगी। और जो यहाँ की फैकल्टी है वह भी कहा जाता है कि यहाँ के भी फैकल्टी सपोर्टिव नहीं है। दोस्तों आठवें नंबर पर आती है L S Raheja school of art Mumbai. इसका जो एक्रीडिशन है वह है ए आई सी टी ई से और उन्नीस सौ तिरपन में इसको स्टेब्लिश किया गया था। दोस्तों यहाँ पर आपको हॉस्टल फैसिलिटी नहीं मिलेगी और जो डिस्टेंस है सिटी सेंटर से छह से सात किलोमीटर मिलेगा। दोस्तों इसका जो मेन कैंपस है उसका एड्रेस है Raheja education complex opposite Colgate Palmolive garden near Purushottam high school Kherwadi, Bandra east, Mumbai, Maharashtra. अगर यहाँ के प्रोज और कॉन्स की बात करें तो यहाँ पे रेगुलर वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज करा दी हैं जो कि काफी अच्छा आपके लिए रहेगा। यहाँ का infrastructure भी काफी अच्छा है और यहाँ की जो लाइब्रेरी है वेल इक्विप्ड है, तो आपको लाइब्रेरी के लिए भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। दोस्तों अगर यहाँ के कॉन्स की बात करें तो यहाँ पे हॉस्टल फैसिलिटी आपको प्रोवाइड नहीं की जाएगी और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज है उस पर लेस फोकस होता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको थोड़ा सा lack of extra curriculum activities में जो फोकस रहेगा उसका रहेगा और हॉस्टल फैसिलिटीज का रहेगा।
सातवें नंबर पर आती है।
Jawaharlal Nehru architecture and fine art university. इसका रिकॉग्नाइजेशन है यूजीसी, एआईयू और एमएचआरडी। 1940 में इसको स्टेब्लिश किया गया था और आपको यहाँ पे हॉस्टल फैसिलिटी देखने को मिलेगी। चार से पांच किलोमीटर सिटी सेंटर से इसकी डिस्टेंस है और जो इसका मेन कैंपस है वह है मासाब टैंक, हैदराबाद, तेलंगाना। अगर यहाँ के प्रोज और कॉन्स की बात करें तो यह सेंट्रली लोकेटेड है तो और यहाँ का जो प्लेसमेंट है काफी गुड प्लेसमेंट प्रोग्राम है। अगर यहाँ की कॉन्स की बात करें तो एकेडमिक स्टाफ नॉन कोऑपरेटिव है और यहाँ की जो फीस है काफी हाई है और जो इनका infrastructure है थोड़ा एवरेज है। छठे नंबर पर जो कॉलेज आता है वह है faculty of fine arts Jamia Millia Islamia. UGC AIU से इसका रिकॉग्निशन है। उन्नीस में इसको स्टैब्लिश किया गया था और यहाँ पर आपको हॉस्टल फैसिलिटी मिलेगी। सिटी सेंटर से इसकी जो डिस्टेंस है वो है 30 किलोमीटर। जो इसका मेन कैंपस है जामिया नगर, पोस्ट ऑफिस जाकिर नगर, ओखला, दिल्ली में है। अगर यहाँ के प्रोज और कॉन्स की बात करें तो प्रोज में आता है इसकी जो वर्ल्ड क्लास लाइब्रेरी है उसका आप एक्सेस मिलेगा आपको, और इसका जो कोलेबोरेशन है जो काफ़ी एम ओ यूज़ हैं गवर्नमेंट और फॉरेन यूनिवर्सिटीज से हैं। और दोस्तों यहाँ का जो infrastructure है काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा आपको। अगर यहाँ की कॉन्स की बात करें तो यहाँ के सिर्फ एकेडमिक्स पे ज़्यादा फोकस रहता है। दोस्तों पांचवें नंबर पे बात करें तो वहां पे आती है रविंद्र भारती यूनिवर्सिटी। यूजीसी और एआईयू से इसका रिकॉग्निशन है। 1961 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था और यहाँ पर आपको हॉस्टल फैसिलिटी देखने को मिलेगी। सिटी सेंटर से अगर इसकी डिस्टेंस की बात करें तो यहाँ तीन से चार किलोमीटर रहेगा और इसका जो मेन कैंपस है उसका एड्रेस है छह बट्टा चार द्वारकानाथ टैगोर लेन, राजा कात्रा सिंह भगान, वेस्ट बंगाल, कोलकाता। दोस्तों अगर यहाँ के प्रोज और कॉन्स की बात करें, हर जगह के आपके स्टूडेंट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। infrastructure आपको काफी अच्छा मिलेगा। जो क्लासरूम यहाँ के हैं वेल इक्विप्ड हैं और डिजिटलाइज हैं। अगर यहाँ के कॉन्स की बात करें, यहाँ भी सेम प्रॉब्लम है, फैकल्टी नॉट सपोर्टिव और इंग्लिश डिपार्टमेंट उतना अच्छा नहीं है। चौथे नंबर पर आती है Kala Bhavana institute of fine arts Vibha Bharati. UGC से रिकॉग्नाइजेशन है। 1921 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। हॉस्टल फैसिलिटी मिलेगी। सिटी सेंटर से डिस्टेंस की बात करें तो दो किलोमीटर है और जो इसका मेन कैंपस है वह है शांति निकेतन, वेस्ट बंगाल। अगर यहाँ के भी प्रोज और कॉन्स की बात करें तो प्रोज में यहाँ का जो infrastructure है काफी ब्यूटीफुल मिलेगा आपको। मॉडर्न और कल्चर एजुकेशन में यहाँ पे मेन फोकस रहता है और PM and president plays an active part as chancellor and vice chancellor. तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस चीज का काफी फायदा मिलने वाला है। अगर यहाँ के कॉन्स की बात करें तो यहाँ पे जो प्लेसमेंट सेल है काफी इनएक्टिव है और अगर आप मैनेजमेंट से कांटेक्ट करना चाहेंगे तो ये काफी डिफिकल्ट आपके लिए रहेगा। तीसरे नंबर पे बात करें तो वह आती है sir J J institute of applied art. काफी जाना माना इंस्टीट्यूट है जो इसका एफिलिएशन है ए आई सी टी ई से है, यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई से भी इसका एफिलिएशन है। 1961 में इसको स्टेब्लिश किया गया था। यहाँ पे आपको हॉस्टल फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। सिटी सेंटर से इसकी डिस्टेंस की बात करें तो 23 टू 24 किलोमीटर है। इसका जो मेन कैंपस है उसका एड्रेस है doctor Dadabhai Naoroji road, Dhobi Talab, Chhatrapati Shivaji terminal area, fort, Mumbai, Maharashtra. अगर यहाँ के प्रोज और कॉन्स की बात करें, काफी अच्छा infrastructure आपको यहाँ पर मिलेगा, काफी डिसिप्लिन मिलेगा यहाँ पे और प्लेसमेंट काफी अच्छा है। लेकिन इसका एक ही कॉन्स है कि यहाँ पे जो आपकी फीस होगी काफी हाई है।
दूसरे नंबर पर बात करें तो यहाँ पर आती है college of art university of Delhi. University of Delhi से इसका एफिलिएशन है। 1942 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। हॉस्टल फैसिलिटी आपको यहाँ पे मिलेगी और सिटी सेंटर से अगर इसकी डिस्टेंस की बात करें तो यह है 20 किलोमीटर। इसका जो मेन कैंपस है उसका एड्रेस है तिलक मार्ग, भगवान दास लेन, मंडी हाउस, न्यू दिल्ली। यहाँ के प्रोज और कॉन्स की बात करें तो फैकल्टी काफी अच्छी है और यहाँ पे जेंडर रेशियो मेंटेन है, वन बाय वन का जेंडर रेशियो है। रेगुलर ऑर्गेनाइजेशन एंड पार्टिसिपेशन है वेरियस वर्कशॉप में। दिल्ली की जैसी जगह है तो काफी आर्ट पे काफी यहाँ पे फोकस रहता है। जो स्कॉलरशिप प्रोग्राम है वो काफी अच्छा मिलेगा आपको, सभी स्टूडेंट को मिलता है। और जो यहाँ के अगर कॉन्स की बात करें तो प्लेसमेंट यहाँ का थोड़ा सा कम है, एवरेज infrastructure है और जो फैकल्टीज होती है काफ़ी चेंज होती रहती है। दोस्तों पहले नंबर पर जो आती है उसकी अगर हम बात करें वो है faculty of visual arts Banaras Hindu university. UGC से इसका एफिलिएशन है और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से एफिलिएशन है इसका। अठारह सौ अट्ठानवे में इसको स्टैब्लिश किया गया था। हॉस्टल फैसिलिटी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी और अगर सिटी सेंटर से इसकी डिस्टेंस की बात करें तो 9 से 10 किलोमीटर आपको यहाँ से मिलेगा। इसका जो मेन कैंपस है उसका एड्रेस है Aurobindo colony, Banaras Hindu university campus, post office Hindu विश्वविद्यालय, बनारस, उत्तर प्रदेश। अगर यहाँ के प्रोज और कॉन्स की बात करें तो यहाँ पे अराउंड द ग्लोब आपको स्टूडेंट मिलेगा। फैकल्टी कोऑपरेटिव है, काफी हेल्पफुल है और infrastructure और कैंपस काफी अच्छा आपको मिलने वाला है। यहाँ के जो एग्जीबिशन हॉल हैं खासकर आर्ट के लिए काफी अट्रैक्टिव हैं। अगर यहाँ पे कॉन्स की बात करें, यहाँ पे जो आपको एडमिशन मिलने का है कंपटीशन काफी टफ मिलेगा आपको यहाँ पे। तो दोस्तों ये थी top 10 fine art colleges in India जो हमने इनको कैटेगराइज किया है। तो दोस्तों कमेंट के थ्रू बताइए कि आपको ये कैटेगराइजेशन कैसा लगा और आप कौन से कॉलेज में जाने के लिए इच्छुक हैं और किसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह की, की वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल के बेल आइकन को जरूर दबाइए।